पद्म पुराण के उत्तरखंड में चैत्र और वैशाख मास के विशेष उत्सव का वर्णन, वैशाख, ज्येष्ठ और आषाढ़ में जलस्थ श्री हरि के पूजन का महत्व। पार्वती जी बोली, महेश्वर, सब महीनों की विधि का वर्णन कीजिए। प्रत्येक मास में कौन कौन से महोत्सव करने चाहिए और उनके लिए उत्तम विधि क्या है? सुरेश्वर, किस महीने का कौन देवता है, किसकी पूजा करनी चाहिए, उस पूजन की महिमा कैसी है और वह किस तिथि को करना उचित है? तो महादेव जी बोले, देवी, मैं प्रत्येक मास के उत्सव की विधि बतलाता हूँ। पहले चैत्र मास के शुक्ल पक्ष से विशेषता एकादशी तिथि को भगवान जी को झूले पर बिठाकर पूजा करनी चाहिए। ये दोला आरोहण का उत्सव बड़ी भक्ति के साथ और विधि पूर्वक मनाना चाहिए। पार्वती, जो लोग कलयुग के पाप दोष का अपहरण करने वाले भगवान श्री कृष्ण को झूले पर विराजमान देखते हैं, उस रूप में उनकी झांकी करते हैं, वे शस्त्रों अपराधों से मुक्त हो जाते हैं। करोड़ों जन्मों में किए हुए पाप तभी तक मौजूद रहते हैं जब तक मनुष्य विश्व के स्वामी भगवान जगन्नाथ को झूले पर बिठाकर उन्हें अपने हाथ से झुलाता नहीं। जो लोग कलयुग में झूले पर बैठे हुए जनार्दन का दर्शन करते हैं, वे गो हत्यारे हों तो वे मुक्त हो जाते हैं। फिर औरों की तो बात क्या है। दोला उत्सव से प्रसन्न होकर समस्त देवता भगवान शंकर को साथ लेकर झूले पर बैठे हुए श्री विष्णु की झांकी करने के लिए आते हैं और आंगन में खड़े होकर हर्ष से भरकर स्वयं ही नाचते गाते एवं बाजे बजाते हैं। वासुकी आदि नाग और इंद्र आदि देवता भी दर्शन के लिए पधारते हैं। भगवान विष्णु को झूले पर विराजमान देखकर तीनों लोकों में उत्सव होने लगता है। अतः सैकड़ों कार्य छोड़कर दोला उत्सव के दिन झूलन का उत्सव करो। जो लोग झूले पर बैठे हुए भगवान श्री कृष्ण के सामने रात्रि में जागरण करते हैं, उन्हें एक निमेष में ही सब पुण्यों की प्राप्ति हो जाती है। सुरेश्वरी, झूले पर विराजमान दक्षिण अभिमुख भगवान गोविंद का एक बार भी दर्शन करके मनुष्य ब्रह्म हत्या के पाप से छूट जाता है। ओम दोलारूढ़ाय विद्महे माधवाय च धीमहि तन्नो देव प्रचोदयात्। अर्थात झूले पर बैठे हुए भगवान जी का तत्व जानने के लिए हम ज्ञान पर प्राप्त करते हैं, श्री माधव का ध्यान करते हैं, अतः वे देव भगवान विष्णु हम लोगों की बुद्धि को प्रेरित करें। इस गायत्री मंत्र के द्वारा भगवान जी का पूजन करना चाहिए।
माधवाय नमः, गोविंदाय नमः, श्रीकंठाय नमः। इन मंत्रों से भी पूजन किया जा सकता है। मंत्रोच्चारण के साथ विधि पूर्वक पूजन करना उचित है। एकाग्रचित होकर गुरु को यथाशक्ति दक्षिणा देनी चाहिए तथा निरंतर भक्ति पूर्वक श्री विष्णु की लीलाओं का गान करते रहना चाहिए। इससे उत्तर उत्सव पूर्ण होता है, समुखी और अधिक कहने से क्या लाभ? झूले पर विराजमान भगवान विष्णु सब पापों को हरने वाले हैं। जहाँ दोला उत्सव होता है, वहाँ देवता, गंधर्व, किन्नर और ऋषि बहुधा दर्शन के लिए आते हैं। उस समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र द्वारा षोडशोपचार से विधि पूर्वक पूजा करनी उचित है। इससे संपूर्ण कामनाएँ पूर्ण होती हैं। सुरते अंगन्यास, करन्यास तथा शीर न्यास सब कुछ द्वादशाक्षर मंत्र से करना चाहिए और इस आगमोक्त मंत्र से ही महान उत्सव का कार्य संपन्न करना चाहिए। झूले पर सबसे ऊँचे लक्ष्मी सहित भगवान विष्णु को बिठाना चाहिए। भगवान जी के आगे कुछ नीची सतह में वैष्णवों को, नारद आदि देव ऋषियों को तथा विश्वक्सेन आदि भक्तों को स्थापित करना चाहिए। फिर पाँच प्रकार के बाजों के आवाज़ के साथ विद्वान पुरुष भगवान जी की आरती करे और प्रत्येक पहर में यत्न पूर्वक पूजा भी करता रहे। तत्पश्चात नारियल तथा सुंदर केलों के साथ जल से भगवान जी को अर्घ दे। अर्घ का मंत्र इस प्रकार है, देव देव जगन्नाथ, शंख चक्र गदाधर, अर्ध्यम गृहान में देव, कृपाम करो मम प्रिय। अर्थात देवताओं के देवता, जगत के स्वामी तथा शंख चक्र और गदा धारण करने वाले दिव्य स्वरूप नारायण, ये अर्घ्य ग्रहण करके मुझ पर कृपा कीजिए। तंत्र भगवान जी के प्रसाद भूत चरणामृत आदि वैष्णव को बांटे। वैष्णव जनों को चाहिए कि वे बाजे बजाकर भगवान जी के सामने नृत्य करें और सभी लोग बारी बारी से भगवान जी को झुलावें। सुरेश्वरी, पृथ्वी पर जो जो तीर्थ और क्षेत्र हैं, वे सभी उस दिन भगवान जी का दर्शन करने आते हैं। ऐसा जानकर यह महान उत्सव अवश्य करना चाहिए। पार्वती, वैशाख मास की पूर्णिमा के दिन वैष्णव पुरुष भक्ति, उत्साह और प्रसन्नता के साथ जगदीश्वर भगवान जी को जल में पधराकर उनकी पूजा करे। अथवा एकादशी को अत्यंत हर्ष से भरकर गीत, वाद्य तथा नृत्य के साथ वह पुण्य में महोत्सव करे। भक्तिपूर्वक श्री हरि की लीला कथा का गान करते हुए ही ये शुभ उत्सव रचाना चाहिए। उस समय भगवान जी से प्रार्थना पूर्वक कहे हैं, देवेश्वर, इस जल में शयन कीजिए। जो लोग वर्षा काल के आरंभ में भगवान जनार्दन को जल में शयन कराते हैं, उन्हें कभी नरक की ज्वाला में नहीं तपना पड़ता।
देवेश्वरी, सोने, चांदी, तांबे अथवा मिट्टी के बर्तन में श्री विष्णु को शयन कराना उचित है। पहले उस बर्तन में शीतल एवं सुगंधित जल रखकर विद्वान पुरुष उस जल के भीतर श्री विष्णु को स्थापित करे, गोपाल या श्री राम नामक मूर्ति की स्थापना करे अथवा शालग्राम शिला को ही स्थापित करे या और ही कोई प्रतिमा जल में रखे, उससे होने वाले पुण्य का अंत नहीं है। देवी, इस पृथ्वी पर जब तक पर्वत लोक और सूर्य की किरणें विद्यमान हैं, तब तक उसके कुल में कोई नरकगामी नहीं होता है। अतः ज्येष्ठ मास में श्री हरि को जल में पधराकर उनकी पूजा करनी चाहिए। इससे मनुष्य प्रलय काल तक निष्पाप बना रहता है। ज्येष्ठ और आषाढ़ के समय तुलसी दल से वासित शीतल जल में भगवान धरणीधर की पूजा करें। जो लोग ज्येष्ठ और आषाढ़ मास में नाना प्रकार के पुष्पों से जल में स्थित श्री केशव की पूजा करते हैं, वे यम यातना से छुटकारा पा जाते हैं। भगवान विष्णु जल के प्रेमी हैं, उन्हें जल बहुत ही प्रिय है, इसलिए वे जल में शयन करते हैं। अतः गर्मी के मौसम में विशेष रूप से जल में स्थापित करके ही श्री हरि का पूजन करना चाहिए। जो शालग्राम शिला को जल में विराजमान करके परम भक्ति के साथ उनकी पूजा करता है, वे अपने कुल को पवित्र करने वाला होता है। पार्वती सूर्य के मिथुन और कर्क राशि पर स्थित होने के समय जिसने भक्तिपूर्वक जल में श्री हरि की पूजा की है, विशेषतः द्वादशी तिथि को जिसने जल से विष्णु का अर्चन किया है, उसने मानव कोटि शत यज्ञों का अनुष्ठान कर लिया। जो वैशाख मास में भगवान माधव को जल पात्र में स्थापित करके उनका पूजन करते हैं, वे इस पृथ्वी पर मनुष्य नहीं, देवता हैं। जो द्वादशी की रात को जल पात्र में गंध आदि डालकर उसमें भगवान गरुड़ ध्वज की स्थापना और पूजा करता है, वह मोक्ष का भागी होता है। जो श्रद्धा रहित पाप आत्मा, नास्तिक, संशय आत्मा और तर्क में ही स्थित रहने वाले हैं, ये पाँच व्यक्ति पूजा के फल के भागी नहीं होते। इसी प्रकार जो जगत के स्वामी महेश्वर श्री विष्णु को सदा जल में रखकर उनकी पूजा करता है, वे मनुष्य सदा के लिए महापापों से मुक्त हो जाता है। दिवेश्वरी, ओम हरांग हरिंग रामाय नमः, इस मंत्र से वहाँ पूजन बताया गया है। ओम क्लीम कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन वल्लभाय नमः, इस मंत्र से जल को अभिमंत्रित करना चाहिए। तत्पश्चात इस प्रकार मंत्र से अर्घ्य निवेदन करना चाहिए। देव देव महाभाग, श्री वत्स कृतलांछन महादेव नमस्तुते नमस्ते विश्व भावन अर्ध्यम गृहान भवदेव मुक्ति में देही सर्वदा। अर्थात देव देव महाभाग श्रीवत्स के चिन्हों से युक्त महान देवता, विश्व को उत्पन्न करने वाले भगवान नारायण मेरे अर्ध ग्रहण करें और मुझे सदा के लिए मोक्ष प्रदान करें। जो नाना प्रकार के पुष्पों से गरुड़ासन श्री विष्णु की पूजा करता है, वे सब बाधाओं से मुक्त होकर श्री विष्णु के सायुज्य को प्राप्त होता है। द्वादशी को एकाग्रचित होकर रात में जागरण करके अविकारी एवं अविनाशी भगवान विष्णु का भक्ति पूर्वक भजन करें। इस तरह भक्ति के इच्छा रखने वाले पुरुषों को भक्ति भाव से तत्पर होकर भगवान विष्णु का वैशाख संबंधी उत्सव करना चाहिए तथा उसमें आगमोक्त मंत्र द्वारा समस्त विधि का पालन करना चाहिए। महादेवी, ऐसे करने से कोटि यज्ञों के समान फल मिलता है। इस उत्सव को करने वाला पुरुष राग द्वेष से मुक्त होकर महामोह की निवृत्ति करके इस लोक में सुख भोगता है और अंत में श्री विष्णु के सनातन धाम को जाता है। वेद के अध्ययन से रहित तथा शास्त्र के स्वाध्याय से शून्य मनुष्य भी श्री हरि की भक्ति पाकर वैष्णव पद को प्राप्त हो जाता है।